तो गाइस इसके लड़की के पूरी ही फेस पे हुए हैं कीडे और देखिए हम चाकू के माध्यों से रिमूव करेंगे और ये हमारा चाकू बहुत सारे कीनवने टाइपी कीडे को काटा दूसरा चाकू आया और देखिए केचुवी वाले कीडे को सेफ तरीके से काट के गिरा दिया हमारे चाकू ने, आगे पतल वाला चाकू अग ये भी देखी काफी ओसम तरीके से काटा बहुत सारी कीड़े को आगे हैंड वाला चाकू हमारा ये भी देखी गिनरे टाइप की कीड़े को गिरा है एक ही बारे में आगे दूसरा वाला चाकू और दिखी इसका फेस बहुत ही सेप तरीके से धिरी धिरी ट्रेटमेंट हो रहा है इसके चेरे का और ये बहुत ही डेंजरस कीड़ा था ये भी लग चुका था इसके चेरे पर वह पर रिमूव हुआ और ये जखम वाले कीड़े थे ये भी निकल चुके हैं अमरे चाकू सेप तरीके से काटा और देखिए जलीदार वाले कीड़े थे ये भी रिमू हो चुके हैं बहुत ही आसम तरीके से ये देखिए फिस पर मैंगोर्स को भी रिमूव हो चुके हैं और ये बहुत सारे गिनवने टाइप की कीड़े थे वो भी रिमूव होए हमारा हैंड वाला चाकू आया और देखिए इसके माउठ पर लगे हुए कीड़े को निकाला एक ही बार में और देखिए चेहरे पर लगे हुए कीड़े को रिमूव होए और देखिए गिनवने टाइप का कीड़ा था वो भी रिमूव हो चुका है हम लोग इस परे का दवा मार देंगे इसके चेहरे पर तो देखिए एक जगह दवाई पढ़ चुकी है और दूसरी जगह भी दवा पढ़ चुकी है और देखते हैं हमारा क्लीन हुआ है कि नहीं हम लोग कॉटन वूल रूई से साफ करेंगे से तो फैनली गैस देख सकते हो इस लड़की की पूरी ही फेस में बहुत ही जादा वर्मस लग गए हैं और कीड़े भी तो आज हम इसके फेस को पूरा ही क्लीन करेंगे पूरा इसका ट्रीट्मेंट करके तो देखिए हमारा चाकू वाला कटर बहुत ही से तरीकी से काटा कुछ कीड़े को और यह हमारा रेतीला चाकू बहुत ही आसम तरीके से बहुत सारे कीड़े को गिरा है एक ही बार में और यह हमारा पत्रोला चाकू बहुत ही तरीके से काटा इसके छेहरे पुलेके हुए कीड़े को और यह आक वाला कीड़ा गिरा और यह दूस्रा वाला भी आक वाला कीड़ा गिर चुका है से तरीके से कटके और देखिए हमारा चाकू से अब तरीके से काट रहा है ये गिनाउना वाला कीड़ा था जो कि इसके आई वाले वायरस पर लग गया था देखिए हमारा चाकू बहुती से अब तरीके से काटा कुछ कीड़े को और ये गिनाउने टाइब का कीड़ा था ये भी कट कीड़ चुका है और ये मैंगोर्स भी लगे थे इसके पुरे चेहरे पर वो भी रिमू हुए तो देखिए हमारा पत्रोला चाकू से अब तरीके से काटा और ये वारे भी कीड़े गिर चुके हैं और दिखिए छोटे छोटे कीड़े के घावद हैं वो भी साफ हुए और ये बहुत ही जाता गिनाओना टाइब का कीड़ा था वो भी गिर चुका है तो देखिए हमारा चाकू से तरीके से सब कीड़ों को गिरा दिया एक ही बार में हम लोग इस परे से दवा डाल दे रहे हैं इसके चेहरे पर तो दवा डाल चुका है अब हम लोग कॉटन वूल रूई से इसे साफ करेंगे तो टाइमर चलने देते हैं टाइमर चलने के बाद देखते हैं फाइनल रिजल्ट क्या निकलता है लड़की के पूरे ही लेक पे लगे हैं कीड़े और यह फएड़ों के रिमूओ किया हमारे चाकू ने बहुत सारे फोड़े लग गए थे और यह बहुत सारे गिनवर टाइप की कीड़े थे वो भी लगे थे वो भी रिमूओ हो चुके हैं बहुत ही सेफ तरीके से और यह हमारा पतरला चाकू बहुत ही सेफ तरीके से काठा कुछ-कुछ कीड़े को और यह गिनवर टाइप की कीड़े भी रिमूओ हो चुके हैं के चुए वाले वायरस भी गिर चुके हैं हमारे चाकू ने सेफ तरीके से काठा और यह मैंगोर्स वाले कीड़े भी निकल चुके हैं बहुत ही सेफ तरीके से और यह गिनवर टाइप कीड़े था यह भी निकल चुका है एक ही बार में और यह भी काभी सेफ तरीके से काठा कुछ कीड़े को काट दिया एक ही बार में और यह मूव वाले वायरस थे यह भी निकल चुके हैं आगे दूसरा चाकू हमारा और देखे बहुत ही आसम तरीके से काठा बहुत सारे कीड़े को एक ही बार में आगे बतलो लचाकू और देखे इसके बैक पर लगी हुए कीड़े को रिमू किया भी कुछ घिनोने वाले वायरस लगे हैं तो देखे कुछ घिनोने वाले वायरस को हमारे हैंड वाले चाकू रिमू किया गी हमारा इस्प्रेश तो हम लोग दवा लगा दे रहे हैं इसके बैक साइड पे लेक्स पे तो दवा लग चुकी है अब हम लोग कॉटन वूल रूई से साफ कर देंगे पूरा फुल ट्रीटमेंट कर देंगे इसका हम लोग तो टाइमर चलने के बाद देखे हैं पाइनल इजन क्या निकलता है